नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे uttar pradesh की खबरों की। ग्रेटर नोएडा में देर रात एक युवक की पड़ोसियों ने चाकू से कूदकर हत्या कर दी। किसी बात को लेकर युवक का पड़ोसियों से विवाद हो गया था, जिसके बाद पड़ोसियों ने युवक को घर के बाहर घेर लिया और चाकू से वार करते हुए उसे लहूलुहान कर दिया। आनन फानन में युवक को ग्रेटर नोएडा के कैलाश अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उसे मृत घोषित कर दिया। फिलहाल पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं मृतक के घर के बाहर पुलिस को तैनात कर दिया गया। इसी के साथ ही पुलिस हमलावर की तलाश में भी जुटी हुई है। ग्रेटर नोएडा की तस्वीरें आप देख रहे हैं। युवक पर पड़ोसियों ने चाकू से हमला किया, जिससे उसकी मौत हो गई। रामपुर में बीजेपी राज्य मंत्री बलदेव सिंह औलाख की विधानसभा बिलासपुर में लगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जल सिंचाई मंत्री बलदेव सिंह औलाख के पोस्टर को किसानों ने फाड़ दिया है और उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फोटो पर जूते भी बरसाए, जिसका वीडियो तेजी के साथ वायरल हो गया। इसके साथ ही आक्रोशित किसानों ने जमकर विरोध प्रदर्शन कर वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया है। तो लखीमपुर खीरी का असर पूरे प्रदेश में देखने के लिए मिल रहा है। प्रदेश में किसान अलग अलग तरीके से अपना आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं। सहारनपुर के थाना सदर बाजार क्षेत्र में एक बहुत बड़ा हादसा होने से बच गया, जहां पर रेत से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली चालक अपनी ट्रैक्टर ट्रॉली पेट्रोल पंप से डीजल भरवाने के लिए पहुंचा तो ओवरलोड होने की वजह से ट्रैक्टर लोड नहीं उठा पा रहा था। चालक ने ट्रैक्टर को तेजी से रेस दिया, चालक ट्रैक्टर को कंट्रोल नहीं कर पाया और ट्रैक्टर सीधा पेट्रोल पंप की मशीन में जाकर टकरा गया। वहीं अपनी गाड़ियों में तेल भरवा रहे लोगों में भगदड़ मच गई। ड्राइवर और उसके साथ ट्रैक्टर ट्रॉली छोड़कर मौके से फरार हो गए। टक्कर इतनी भीषण थी कि पेट्रोल पंप की एक मशीन पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। घंटों की मशक्कत के बाद पेट्रोल पंप मालिक ने क्रेन मंगवाकर ट्रैक्टर को हटाया और पुलिस को इसकी सूचना दी।
ट्रैक्टर वाला इधर से आया तो तोड़ फोड़ कर दी और बाइक से कूद के भागे, बस बच गया। ट्रैक्टर वाला तो भाग गया था तभी। 3 जने थे। नहीं, चोट चाट तो लगी, बस बाइक का नुकसान हुआ है थोड़ा बहुत।
आगरा में शौच के लिए गई एक महिला पर अज्ञात युवकों ने चाकू से जानलेवा हमला कर दिया, जिससे महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। जानकारी के मुताबिक महिला अपनी सास के साथ खेतों में शौच के लिए गई थी। इसी दौरान अज्ञात युवकों ने महिला को बाजरे के खेत में खींचने की कोशिश की और जब महिला ने इसका विरोध किया तो अज्ञात युवकों ने महिला पर चाकुओं से हमला कर दिया। वहीं पीड़िता की चीख पुकार सुनकर सास और अन्य लोग मौके पर पहुंचे, तब जाकर अज्ञात युवक मौके से फरार हो गए थे, जिसके बाद परिजनों ने हमले में गंभीर रूप से घायल महिला को सीएचसी केंद्र में भर्ती कराया। मामले में मौके पर पहुंची पुलिस जांच पड़ताल में जुटी हुई है। थाना बाह क्षेत्र के गांव इंद्रानी का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। मथुरा से बीजेपी महानगर अध्यक्ष विनोद अग्रवाल की दबंगई का एक ऑडियो सामने आया है। ऑडियो में महानगर अध्यक्ष एक व्यक्ति से फोन पर अभद्र भाषा में बात करते धमकाते नजर आ रहे हैं, सुनाई दे सकते हैं। और बता दें कि महानगर अध्यक्ष ऑडियो में व्यक्ति को छत की सीलिंग तोड़ने का आरोप लगाते हुए हाथ पैर तोड़कर अस्पताल पहुंचाने की धमकी देते सुनाई दे सकते हैं। मामले में व्यक्ति ने एसएसपी ऑफिस में इसकी शिकायत की है।
हाँ, इस संबंध में एक ऑडियो वायरल हो रहा है, ऐसी जानकारी आई है। इसकी जांच कराई जा रही है और अगर तहरीर आएगी या वादी द्वारा शिकायत दर्ज की जाएगी तो कार्रवाई की जाएगी।
बरेली में थाना बारादरी के दुर्गानगर निवासी युवती की गुमशुदगी के मामले में पुलिस ने खुलासा कर दिया। बता दें कि करीब 6 महीने पहले युवती को बदायूं निवासी एक युवक ने अपने प्रेम जाल में फंसाया और करीब 2.5 महीने पहले वो युवती को लेकर भाग निकला, जिसके बाद युवक ने युवती को अपने बदायूं के ही एक दोस्त को बेचते हुए उससे शादी करने का दबाव बनाया। वहीं जब युवती ने इसका विरोध करते हुए शोर मचाया तो प्रेमी ने दोस्त समेत 3 अन्यों की मदद से युवती की गला दबाकर हत्या कर दी और युवती के शव को नदी के किनारे दफन कर दिया। मामले में पुलिस ने सर्विलांस की मदद से प्रेमी को पकड़ा, जिसके बाद प्रेमी ने 5 लोगों के साथ मिलकर हत्या की बात कबूल कर ली है। जिसके बाद पुलिस ने घटना का पर्दाफाश करते हुए प्रेमी समेत घटना में शामिल 3 अन्य को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया, जबकि 2 आरोपी अब भी फरार हैं, जिनकी तलाश लगातार की जा रही है।
थाना बारादरी के अंतर्गत 16 जुलाई को एक पिता के द्वारा तहरीर दी गई थी कि उसकी 20 वर्षीय लड़की काम करने के लिए रुद्रपुर Uttarakhand गई थी और वहां वो पहुंची नहीं है, वो गायब है। इस आधार पर पुलिस के द्वारा इसमें गुमशुदगी दर्ज की गई थी और उसके बाद छानबीन की जा रही थी कि जो वादी है उसकी लड़की कहाँ चली गई है। पुलिस के द्वारा इसमें जब धीरे धीरे छानबीन की गई और सर्विलांस की मदद ली गई तो पता चला कि एक युवक उसको अपने साथ ले गया था जिसकी उससे जान पहचान थी और वो युवक उसको बदायूं उसी दिन लेके चला गया था। बदायूं पहुंचने पर उसी का एक जो घनिष्ठ मित्र था सत्येंद्र नाम का, और उसके नौकर के द्वारा और उसकी पत्नी और बेटे के द्वारा उस लड़की को वहाँ मार दिया गया। मारने का जो कारण था वो ये था कि जो इसका प्रेमी था उसने सत्येंद्र नाम के युवक से ये बात तय कर दी थी कि जो लड़की है उसकी शादी वो उसके लड़के से करा देगा जिसकी कि जो पत्नी थी वो पूर्व में मर चुकी है। तो शादी कराने का जो प्रस्ताव जब ये लड़की के सामने रखा गया तो लड़की के द्वारा साफ इनकार कर दिया गया और लड़की के द्वारा वहाँ पर चिल्लाने और इस तरह के बचने बचाने की बात की जाने लगी तो द्वारा डर के मारे उस लड़की का वहाँ पर गला घोंटकर उसकी हत्या कर दी गई।
हरदोई में एक महिला की ट्रेन की चपेट में आने से मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक बिलग्राम कोतवाली के कहेतर निवासी महिला निमिष अमावस्या पर स्नान के लिए जा रही थी, तभी बालामऊ जंक्शन पर महिला ट्रेन की चपेट में आ गई, जिससे महिला की मौत हो गई। मामले में महिला के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है और महिला के परिजनों को घटना की जानकारी दे दी गई है। हरदोई का एक पूरा मामला, जहां पर ट्रेन की चपेट में आने से एक महिला की जान चली गई है। निमिष अमावस्या पर स्नान करने के लिए पहुंची थी और तभी ट्रेन की चपेट में आने से महिला की जान चली गई है। फिलहाल पुलिस ने शिनाख्त कर शव पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है, परिजनों को भी सूचित कर दिया है। तो हरदोई का ये पूरा मामला है, जहां पर नेमिष अमावस्या पर स्नान के लिए जाते वक्त बड़ा हादसा हो गया। आपको बता दें कि यहां पर एक महिला ट्रेन की चपेट में आने से उसकी जान चली गई, जिसके बाद वहां पर शिनाख्त की गई। महिला की शिनाख्त करते हुए पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और इसके अलावा परिवार को भी सूचित कर दिया है। बाराबंकी के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर हो रहे शोषण से नाराज आशा कार्यकर्तियों ने जिलाध्यक्ष की मौजूदगी में अस्पताल को कूच किया। बता दें कि आशा बहुओं ने अधिकारियों और कर्मचारियों पर आर्थिक और मानसिक शोषण करने का आरोप लगाया है। आशा कार्यकर्तियों ने लिपिकों पर जन प्रमाण पत्र के नाम पर धन उगाही, प्रसूता महिलाओं को GSY में मिलने वाली धनराशि के लिए घूस लेने और घूस न देने पर कई महीनों तक लाभार्थियों के खातों में पैसे न भेजने सहित कई गंभीर आरोप लगाते हुए CHC पर जमकर हंगामा मचाया। आशा बहुओं का कहना है कि कई बार अधिकारियों से शिकायत करने के बावजूद भी कोई सुनवाई नहीं की जा रही, जिसके चलते आशा बहुओं ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर जमकर हंगामा काटा है। तो बाराबंकी की घटना है जहां पर आशा बहुओं ने सीएचसी पर गंभीर आरोप लगाए हैं और जमकर हंगामा काटा है। आशा बहुओं का कहना है कि वो लगातार अपनी मांगों को लेकर अधिकारियों से मुलाकात कर चुकी हैं, लेकिन सीएचसी में तमाम ऐसी चीजें हो रही हैं जिस पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा। तो ऐसे में उन्होंने आज सीएचसी का कूच किया। तो बाराबंकी के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर लगातार हो रहे शोषण से आशा कार्यकर्ती काफी ज्यादा नाराज है। उन्होंने जिलाधीश की मौजूदगी में अस्पताल को कूच किया। बता दें कि आशा बहुओं ने अधिकारियों और कर्मचारियों पर आर्थिक और मानसिक शोषण करने का आरोप लगाया है। दरअसल आशा कार्यकर्तियों ने लिपिकों पर जन प्रमाण पत्र के नाम पर धनुगाही करना, प्रसूता महिलाओं को जेएसवाई में मिलने वाली धनराशि के लिए घूस लेना और घूस न देने पर कई महीनों तक लाभार्थियों के खातों में पैसे न भेजने सहित कई गंभीर आरोप लगाते हुए सीएचसी पर जमकर हंगामा मचाया। आशा बहुओं का कहना है कि कई बार अधिकारियों से इसकी शिकायत करने के बाद भी कोई सुनवाई नहीं की जा रही है, जिसके चलते आशा बहुओं ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर जमकर हंगामा काटा है। तो बाराबंकी की तस्वीरें आप देख रहे हैं। सीएचसी पर आशा बहुएं पूरी तरीके से जमावड़ा लगाकर खड़ी हैं। सीएचसी पर गंभीर आरोप लगा रही हैं। उनका कहना है कि हम लगातार महिलाओं के लिए काम करते हैं, लेकिन सीएचसी में कई ऐसे लाभ हैं जो महिलाओं तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। लगातार उनका आर्थिक और मानसिक शोषण किया जा रहा है, धनुगाही उनसे की जाती है और ना देने पर पैसे जो हैं वो उनके खातों में नहीं भेजे जाते। इसी को लेकर वो जिलाध्यक्ष के पास पहुंचे। जिलाध्यक्ष के साथ उन्होंने सीएचसी का कूच किया।
हमारे पास वही 8-8 बजे फोन 5-6 आशाओं ने किया, तो कहने लगे कि दीदी हमारे यहाँ पैसा हम लोगों को नहीं आया। तो हम आपने अधीक्षक से बताया? तो कहीं हाँ बताए तो थे मगर पैसा नहीं मिला। तो फिर हम साधना के पास फ़ोन किए कि हम कहने लगे दीदी अगर नहीं मिलेगा पैसा तो धरना करेंगे। तो हम कहें धरने की कोई ज़रूरत नहीं है और हम आएंगे। देखो साधना पूछे, हम कहें क्या ऐसी कुछ समस्या? कहीं हाँ दीदी लग तो रही है। तो हम कहें ठीक हम आएंगे, सर से हम बात करेंगे कि भाई जो आशाओं का पैसा आप वो दे दीजिए, क्योंकि आशाएँ हमारी बहुत मेहनत करती हैं, ठीक, कोई से किसी की लड़ाई नहीं है, ठीक, इसीलिए हम आए।
तो बाराबंकी का एक पूरा मामला है जहां पर आशा बहुओं ने सीएचसी पर कई तरीके के गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि उनका आर्थिक और मानसिक शोषण लगातार किया जा रहा है। वो लगातार इसकी शिकायत कर चुकी हैं, लेकिन इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा। तो वो जिलाध्यक्ष के पास पहुंची हैं, मदद की गुहार लगाई है। उनका कहना है कि वहां जो कर्मचारी हैं, वहां जो लगातार अधिकारी हैं, वो उनका शोषण कर रहे हैं, उनसे धनुगाही की बात करते हैं। इसके अलावा जो वहां पर लिपिकों पर जन प्रमाण पत्र का भी आरोप लग रहा है कि धनुगाही उसमें भी की जाती है।
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी रविंद्र पटेल मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। रविंद्र, क्या कुछ जानकारी मिल रही है? आशा बहुएं लगातार ये कह रही हैं कि सीएससी द्वारा हमारा आर्थिक और मानसिक शोषण हो रहा है, इसको लेकर क्या अधिकारियों ने आशा बहुओं की कोई मदद की?
जी बिल्कुल, यहाँ बता दूं पारुल, जो बाराबंकी का सिद्धौर सीएचसी है, यहाँ पर गए गंभीर आरोप लगे हैं। स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी स्वास्थ्य विभाग पर ही आरोप लगाए हैं। यहाँ पर आशा बहुओं ने कहा है कि ये जो ऑपरेटर है, कोई भी जन्म प्रमाण पत्र हो, लाभार्थी जो डिलीवरी के लिए आते हैं, बच्चा पैदा होता है, उस पर जो सरकार द्वारा लाभ दिया जाता है, इस लाभार्थियों के जो खाते में पैसे जाते हैं वो डाटा एंट्री के ऑपरेटर के द्वारा ही भेजे जाते हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर ये पैसे तब तक नहीं भेजता जब तक उसको 200-300 रुपये नहीं मिल जाते, तब तक ये नहीं भेजता है। ऐसे में जब पैसे नहीं भेजे जाते हैं तो आशा कार्यकर्ता जो है गांव जाती है, जहां से केस होते हैं, वहां पर लोगों द्वारा आशा बहू से ही पूछा जाता है, क्योंकि डिलीवरी के लिए आशा बहू मिलकर सीएचसी पर जाती है, तो काफी समस्याएं आती है।
बिल्कुल रविंद्र, सीएचसी में ये सारी चीजें चल रही हैं और आशा बहुओं का कहना है कि कई महीनों से ऐसा हो रहा है, आखिर इस ओर फिर ध्यान क्यों नहीं दिया गया?
इसी को लेकर यहाँ पर हंगामा काटा गया। पारुल देखिए पारुल, ध्यान इसलिए नहीं दिया गया, कहीं ना कहीं इसमें विभाग की भी संलिप्तता जाहिर होती है कि आखिर इतने बड़े गंभीर आरोप जो विभाग के ही कर्मचारी लगा रहे हैं तो उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है, उसको जांच कराने की आवश्यकता है, और अगर संलिप्तता पाई जाती है तो उस पर सख्त कार्रवाई करने की आवश्यकता होती है। अगर ये कार्रवाई की जाती तो आज हो सकता है आशा बहू ये शांत रहती है। और यहाँ पर ये धरना प्रदर्शन और जो ज्ञापन दिया गया है, सीएमओ को ज्ञापन दिया गया है, मांग पत्र सौंपी गई है, ये नौबत नहीं आती।
ये जो धरना प्रदर्शन है, कब तक चलेगा? क्या आपकी बात हो पाई है आशा बहुओं से? क्या कहना है उनका? और जिलाधिकारी के पास भी वो पहुंची है, जिलाधिकारी द्वारा क्या कुछ कहा गया, किस तरह का आश्वासन दिया गया?
देखिए पारुल, यहाँ पर जो आशा बहुओं की जिला अध्यक्ष हैं उन्होंने बताया है कि ये शिकायतें लगातार आती हैं, मानसिक और आर्थिक शोषण किया जा रहा है महीनों से, इससे जिसके चलते यहाँ पर आशा कार्यकर्ती हैं काम नहीं कर पा रही हैं और परेशानी विभाग के द्वारा जो परेशानी हो रही है उसको ही झेल रही हैं, ऐसे में काम नहीं कर पा रही हैं। सीएमओ द्वारा जांच कर कार्रवाई की बात कही गई है, लेकिन पारुल कहीं ना कहीं जब ये शिकायतें जाती है तो विभाग के अधिकारी जांच कर ही कार्रवाई की बात करते हैं, लेकिन आखिर जांच कब होगी ये देखने वाली बात होगी। पारुल
बिल्कुल रविंद्र, लेकिन यहाँ पर जो आशा बहुएं काफी संख्या में नजर आ रही हैं, क्या सबके साथ इस तरह की जो शोषण है वो हो रहा है, चाहे वो आर्थिक तौर पर हो या मानसिक तौर पर हो?
जी बिल्कुल पारुल, यहाँ पर एक अगर आशा कार्यकर्ता की बात हो तो कहा जा सकता था कि हाँ कहीं ना कहीं व्यक्तिगत कोई समस्या है जिसको लेकर ये गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं, लेकिन इस सीएचसी पर जितनी आशा बहुएं हैं वो सारी इकट्ठा हुई और जो जिला के आशा कार्यकर्ती की जो जिला अध्यक्ष है उनको भी ये बात बताई गई, वो भी सीएचसी पर पहुंची, उसके बाद ये हंगामा काटा गया। तो पारुल कहीं ना कहीं गंभीर आरोप है और सभी आशा बहुएं ये आरोप लगा रहे हैं, तो इसमें जरूर जांच और कार्रवाई की बात होनी चाहिए।
ठीक है रविंद्र, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो बाराबंकी का ये पूरा मामला था जहां पर आशा बहुएं जो लगातार महिलाओं की मदद करती हैं, उनको जागरूक करती हैं, वो लगातार ये कह रही हैं कि सीएससी द्वारा जो कर्मचारी हैं, जो अधिकारी हैं, वो उनका आर्थिक और मानसिक शोषण कर रहे हैं। कोई भी मामला होता है उसमें धनुगाई की बात करते हैं, चाहे वो जन्म प्रमाण पत्र बनाना हो, प्रसूता को वहां से भेजना हो। इसके अलावा तमाम और बहुत सारी चीजें हैं जिसको लेकर आशा बहुएं लगातार परेशान हैं। उनका कहना है कि हम काफी दिनों से मदद की गुहार लगा रहे हैं, लेकिन कोई भी इस ओर ध्यान नहीं दे रहा। वहीं आगरा के पिनाहट ब्लॉक क्षेत्र में संदिग्ध वायरल बुखार का कहर जारी है, जहां बुखार के चलते एक 3 महीने की बच्ची की इलाज के दौरान मौत हो गई। बता दें कि लगातार संदिग्ध वायरल बुखार के चलते अब तक कुल 25 मासूम बच्चों सहित एक व्यक्ति की जान जा चुकी है। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से मुस्तैदी के साथ गांव-गांव में स्वास्थ्य शिविर लगाकर ग्रामीणों का परीक्षण कर रहा है। पर उच्च अधिकारियों के आदेश के बावजूद भी ग्राम पंचायतों में सफाई व्यवस्था अभी भी ठप बनी हुई है। अधिकारियों के आदेश के बाद भी ग्राम पंचायत और पंचायत सचिव ग्राम पंचायतों का हाल देखने तक नहीं पहुंच रहे। वहीं लगातार हो रही इन मौतों से ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। यानी कि वायरल बुखार का कहर अब भी uttar pradesh में जारी है, अब भी वायरल बुखार का कहर नहीं थमा है। आगरा की तस्वीरें आप देख रहे हैं, गंदगी का अंबार लगा हुआ है, जगह जगह जो पानी है वो जमा हुआ है। ऐसे में तमाम जो बीमारियां हैं वो लोगों को हो रही हैं, जिसकी वजह से बच्चों की भी जान जा रही है और जो वयस्क हैं वो भी इसकी चपेट में आ रहे हैं। तो संदिग्ध वायरल बुखार का कहर लगातार जारी है और वहीं आसपास के जो लोग हैं उनका कहना है कि कोई भी प्रधान या कोई भी विधायक यहां पर नहीं पहुंच रहा है हालचाल जानने के लिए। अमेठी में पूर्व कैबिनेट मंत्री गायत्री प्रजापति के निजी ड्राइवर पर जानलेवा हमला हुआ, जहां बाइक सवार अज्ञात बदमाशों ने ड्राइवर छोटू यादव पर गोली चला दी और मौके से फरार हो गए। बता दें कि गोली गाड़ी के गेट और ड्राइवर की सीट में लगी। हादसे में ड्राइवर छोटू यादव सुरक्षित है। मामले में ड्राइवर ने अमेठी कोतवाली पहुंचकर मामले की शिकायत की, जिसके बाद पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। तो पूर्व कैबिनेट मंत्री के ड्राइवर पर जानलेवा हमला हुआ है। अज्ञात बदमाशों ने ड्राइवर पर गोली चलाई है। हालांकि जो ड्राइवर है वो पूर्णतः सुरक्षित बताया जा रहा है। फिलहाल एक एफआईआर दर्ज कराई गई है। इस एफआईआर के आधार पर पुलिस इस पूरे मामले की छानबीन में जुटी हुई है। वो हमलावर कौन थे, किन्होंने गोली चलाई है, इसकी भी लगातार छानबीन की जा रही है।
हमारे साथ में सुल्तानपुर अमेठी से जा रहा था घर की तरफ और देवी को महादेवन के पास उधर से दो बाइक से आ रहे थे अज्ञात लोग। उन्होंने मेरे गाड़ी पे गोली चलाई। एक गोली शीशे पे लगी, शीशा टूट गया और दूसरी जो है गेट में लगी, गेट छेद कर दिया। हम सरपात के मारे जो है गेट वो गाड़ी जो है लेके पवन यादव के घर में घुस गए सीधा लेके। मैं बाल बाल बच गया।
आगरा के फतेहपुर सीकरी थाना क्षेत्रों में त्योहारों के मद्देनजर अपराध और अपराधियों पर लगाम लगाने के उद्देश्य से लगातार क्षेत्राधिकारी अजमेरा महेश कुमार के नेतृत्व में सघन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। वहीं चेकिंग अभियान के दौरान थाना फतेहपुर सीकरी पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस की तरफ से चेकिंग अभियान के दौरान एक शातिर बाइक चोर को गिरफ्तार कर चोरी की बाइक को बरामद किया गया। पुलिस की तरफ से पूछताछ करने पर चोरों की निशानदेही पर चोरी का माल खरीदने वाले कबाड़ी को भी गिरफ्तार कर लिया। वहीं लगातार पुलिस पकड़े गए चोरों से पूछताछ कर रही है, उनके और भी साथी बताए जा रहे हैं।
ये थाना फतेहपुर सीकरी में कई घटनाएं चोरी की हुई थी, इसको ध्यान में रखते हुए वाहन चेकिंग का अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें तहत दो चोरी घटनाओं का खुलासा हुआ है। कल वाहन को चेक किया गया जो बिना नंबर का था, हंक बाइक थी, जिसको ट्रेस किया गया तो वो चोरी की पाई गई, जिसमें तत्काल उस अभियुक्त की गिरफ्तारी की, पूछताछ की, उसका चालान किया गया। इसके अतिरिक्त एक अभी कुछ दिन पहले एक मोटर पंखा चोरी हुआ था, जिसकी कीमत 15 से 16 हज़ार रुपये थी। उसका भी पता कर लिया गया है और वो मोटर पंखा बरामद किया गया है। जिस कबाड़ी को बेचा था उसको भी अरेस्ट किया गया है। इस प्रकार से दो सफलताएं चोरी के मामले में मिली हैं और भी इसी प्रकार का अभियान चलाया जाएगा और भी चोरी घटनाएं का खुलासा किया जाएगा।
बरेली के बहेड़ी थाना क्षेत्र में एक युवक की जमीन पर भूमाफिया प्रधान ने कब्जा कर लिया, जिसके बाद कब्जा की गई जमीन पर रोड बना दिया। प्रार्थी को बीते दिनों पता चला कि दबंग ग्राम प्रधान पति दिलीप गंगवार और उसके भूमाफिया साथियों की तरफ से प्रार्थी की खड़ी गन्ने की फसल को बर्बाद करके ट्रक मार्ग बनवाया गया है। पीड़ित अपने पूरे परिवार के साथ अपनी नष्ट हुई फसल के साथ एसएसपी ऑफिस से जिलाधिकारी कार्यालय तक न्याय दो के नारे लगाकर गले में तख्तियां टांग कर न्याय की गुहार लगाता रहा। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं बरेली की तस्वीरें। भूमाफिया ग्राम प्रधान से परेशान ग्रामीण। दरअसल भूमाफिया ग्राम प्रधान जो ग्रामीण है उनकी जमीनों पर अवैध रूप से कब्जा कर रहा है, उनकी खड़ी फसलों को पूरी तरह से बर्बाद कर रहा है, जिससे परेशान होकर ग्रामीण जो हैं पूरे परिवार के साथ जिलाधिकारी कार्यालय का कूच करते हुए नजर आ रहे हैं। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, गले में तख्तियां टांग कर ये लोग पहुंचे हुए हैं और लगातार इंसाफ दो के नारे भी लगा रहे हैं।
हमारे खेत में साहब ग्राम प्रधान ने जबरदस्ती बदमाशी दबंगई के कारण गन्ना काटा है, उन्हें रोड डाला है उसमें।
कौन गांव का प्रधान है?
ग्राम प्रधान जो इलाका है सर।
अच्छा, क्या मामला है पूरा बताओ।
उसका साहब उसमें मनरेगा डाला, उसमें जिस तरह से रोड है उस तरह से रोड नहीं डाला। बीच खेत में वो 3 बीघा मेरी जमीन है, उसमें 2 टुकड़े कर दिए उसने बीच खेत से, आधा गन्ना स्टार्ट कर दिया।
हाँ,
इसमें ट्रैक्टर से जुताई भी नहीं कर सकता हूँ मैं सर, मजदूर, मैं मजदूर आदमी।
आप ये ट्रैक्टर ट्राली लेकर आए हैं सभी लोग, ये क्या मामला है ट्रैक्टर ट्राली का?
ये सब मैं गन्ना क्या कहाँ ले जाऊँगा साहब, गन्ना मैं कहीं बिकेगा नहीं, कहीं फैक्ट्री चली है ना कोई गोली चली है, कहीं भी नहीं चला, मैं किसे कहाँ फेंक दूंगा ले जाके सर। मैं कलेक्टर साहब के पास आया हूँ, गन्ने को काट के डाला ग्राम प्रधान ने।
गन्ने क्या हो गया आपके? अच्छा,
हाँ, उसमें उसमें जो कुछ बचा है बस यही बचा है, बाकी लोग गाँव के लोग उसके आदमी ले गए उठाकर।
तो आप सब लोग एकत्रित हो कैसे ज्ञापन देने आए हैं?
जी साहब, कलेक्टर साहब के लिए आए देने के लिए।
क्या मांग है आपकी?
मेरी साहब मांग है न्याय मुझे मिलना चाहिए, वहाँ से रोड हटा के साइड से डालना चाहिए और गन्ने का मेरा जुर्माना देना चाहिए। दबंग किस्म के लोग हैं, बहुत बदमाश किस्म के लोग हैं। एक कृष्ण कुमार सिंह है और एक दलीप कुमार सिंह।
आप थाने में नहीं आपने सूचना दी?
थाने में गए साहब, एसडीएम साहब ने हमारी कोई कार्रवाई चौकी पे थाने में दी है, एसडीएम साहब को भी दी है और तहसीलदार साहब को भी पहुंच चुकी है, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई है।
ये गन्ना अब उनसे पर रहा है खेत में, बेफालतू का रोड काट रखा है।
कौन लोग हैं ये?
ये ठाकुर साहब होंगे, गंगवार होंगे।
क्या करते हैं ये?
प्रधान बन चुके हैं गाँव के।
अच्छा, तो ये क्या गन्ने क्या ट्राली आप लोग लेकर आए? गन्ने में ट्राली किस बात की गन्ने की?
अब गन्ना लेके आए, हमारा अन्य जो सका का तो जैसा रोड है उसे ही हमारा खेत चाहिए।
हमीरपुर में जिला कांग्रेस कमेटी के कार्यकर्ता प्रियंका गांधी से अभद्रता और नजरबंद किए जाने के मामले को लेकर 3 दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं। कांग्रेसियों का कहना है कि लखीमपुर खीरी में पुलिस की तरफ से प्रियंका गांधी को रोके जाने के बाद नजरबंद कर दिया गया, जिससे वो नाराज हैं। नजरबंद किए जाने के विरोध में कांग्रेसी जब जिलाधिकारी कार्यालय गिरफ्तारी देने जा रहे थे तो कलेक्ट्रेट के गेट पर तैनात पुलिस ने कांग्रेसियों को गेट बंद कर अंदर जाने से रोक दिया। पुलिस के रोके जाने पर कांग्रेसी और पुलिसकर्मियों के बीच झड़प भी हो गई। कलेक्ट्रेट में घुसने पर रोके जाने से आक्रोशित कांग्रेसियों ने जमकर नारेबाजी करते हुए विरोध प्रदर्शन कर दिया है। हालांकि प्रियंका गांधी को रिहा कर दिया गया है और प्रियंका गांधी और राहुल गांधी लखीमपुर खीरी के लिए भी रवाना हो चुके हैं।
लखीमपुर खीरी में जो अत्याचार हुआ किसानों के ऊपर, मंत्री महोदय के पुत्र ने उन पर गाड़ियां चढ़ा दी, उसको लेके हमारी बहन जी प्रियंका गांधी लखीमपुर खीरी जा रही थी, जिनको रातों रात गिरफ्तार कर लिया गया पुलिस के द्वारा। हमें ये बताया जाए कि कौन से संविधान में ये लिखा हुआ है कि कोई पीड़ित पक्ष से मिलने नहीं जा सकता, कोई भी नेता। आप गिरफ्तारी करके उनको 3 दिन से नज़र कैद किए हैं, उनको छोड़ नहीं रहे हैं। वो उस मांग को लेके हम आज प्रशासन के पास आए थे कि अगर उनको गिरफ्तार किया गया है तो हमें भी गिरफ्तारी किया जाए। जब तक हमारी बहन प्रियंका गांधी को नहीं छोड़ा जाता, जब तक हमको भी जेल भेज के गिरफ्तार कर लिया जाए।
वहाँ पे लखीमपुर खीरी में जो किसानों के साथ जो भाजपा के जो केंद्रीय मंत्री है, तो उन्होंने किसानों को कुचल कर निर्मम हत्या की है, एक नरसंहार किया है किसानों के साथ। तो उनसे पीड़ित मृतक किसानों के परिजनों से मिलने हमारी राष्ट्रीय नेता प्रभारी uttar pradesh प्रियंका गांधी जी गई, तो पुलिस ने वहाँ पर जाने दिया गया। पुलिस प्रशासन 3 दिनों से लगातार उनको नज़रबंद किए है। आखिरकार ये बताया योगी सरकार की पुलिस की किस अपराध में प्रियंका जी को 3 दिन से लगातार गिरफ्तार किए हैं। हम मांग करते हैं जब तक प्रियंका गांधी जी की को नहीं किया जाता तो हमें भी गिरफ्तार किया जाए, हमें।
हरदोई की स्वायजपुर तहसील के एडीएम ने हरपालपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का औचक निरीक्षण किया।
एसडीएम वहां अचानक पहुंचे और काफी देर तक उन्होंने गहनता के साथ तमाम बिंदुओं पर जिम्मेदारी से जानकारी लेकर निरीक्षण किया। वहीं एसडीएम के औचक निरीक्षण से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में हड़कंप की स्थिति बनी रही। एसडीएम ने बताया कि यहां पर कुल 11 मरीज डेंगू के हैं, जिनका इलाज चल रहा है, सब ठीक है। उन्होंने कहा कि डेंगू से लड़ने के लिए सभी तैयारियां पूरी की गई हैं, किसी भी तरह की जरूरत पड़ने पर सभी तैयार हैं, किसी को भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है।
में जो टेस्ट स्ट्रिप्स उपलब्ध सफिशिएंट मात्रा में है, तो इसके लिए अभी चिंता करने की बात नहीं है। जहाँ पे भी केसेस हो रहे हैं वहाँ पे DDT छिड़काव तुरंत करवाया जा रहा है ताकि उसको अभी से ही रोक दिया जाए ताकि और ना फैले।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।